अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर टू में, सेकेंड पार्ट में। इसमें क्या दे रखा है? अच्छा, अभी तक जो हम लोग देखो है क्या कि अभी हम लोग क्या कर रहे थे कि जैसे साइन इनवर्स या टेन इनवर्स या कॉस इनवर्स, जैसे लिखा होता था sine inverse x plus sine inverse y, तो उस दो को जब हम ऐड करते थे तो उसे, उसमें हमें पता होता था कि x हमारा जो है, एक्स जो है हमारा वो क्या है, कौन सा नंबर है, वो हमें पता होता था। तब उसी को देख के हम क्या करते थे, कंडीशन लगा लेते थे, देखते थे कि अगर x square plus y square अगर हमारे पास ग्रेटर देन इक्वल्स टू वन है तो फिर ऑब्ट्यूज एंगल होगा तो पाई प्लस वाला लग जाएगा, less than equals to one है तो फिर सिंपल लग जाएगा sine inverse x into root under one minus y square plus y into root under one minus x square, ये फॉर्मूला लग जाएगा। ये तो हम चेक करते थे ना जब एक्स और वाई हमें नोन होता था। बट अगर हमारे पास एक्स और वाई नोन नहीं है, सॉरी जब एक्स और वाई नोन होता था, बट अगर हमारे पास कोई वेरिएबल है, कहने का यह मतलब है कि हम लोग जितने भी अभी हमने फॉर्मूलाज पढ़े उसमें जो हमारा वेरिएबल था वो नोन था, तो हम उस नोन से चेक कर लेते थे कि कौन सा कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है, फिर उसी कंडीशन के अकॉर्डिंग हम क्या करते थे, फॉर्मूला लगा देते थे। बट जनरल क्या होता है कि हमें बोलेगा, जैसे इसको बोल रहा है कैलकुलेट करने के लिए, अच्छा ये तो थोड़ा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है, ये तो बिना फॉर्मूले के ही सॉल्व हो जाएगा, बट फिर भी अगर जैसे ये बोले कि जैसे तुम्हें ऐसे बोले, इसको भी हम लोग आगे डील करेंगे अभी, जैसे अगर मान लो ना ऐसे करके तुम्हें बोले कि sine inverse x plus sine inverse one upon two is equals to कुछ भी sine inverse root three by two ऐसे करके बोले, ठीक है, या बोले इसका वैल्यू निकालो, तो यहाँ पे तो हम x को देख नहीं सकते हैं ना, x और x दे रखा है, y की जगह वन अपॉन टू दे रखा है, तो यहाँ पे तो हमें पता नहीं है ना कि x है क्या, तो हम तो direct sine inverse x plus sine inverse y का कंडीशन डायरेक्ट तो चेक नहीं कर सकते, तो उसका भी वे आउट है, करेंगे क्या वो अभी मैं आगे बता रहा हूँ, बट अभी ये क्वेश्चन में कुछ और है तो इसको देख लो। जैसे ये बोल रहा है कि इसमें x का वैल्यू निकालो, ठीक है, तो इसमें हमने सेक इनवर्स एक्स को लेफ्ट हैंड साइड पे छोड़ दिया, इसको राइट हैंड साइड में लेके गए, और tan inverse one one upon two cos inverse को यहाँ कर दिया, फिर इस कॉस इनवर्स को टेन इनवर्स में चेंज कर दिया, ठीक है। अब इसको हमने टेन इनवर्स में कैसे चेंज किया, वही cos inverse three upon five को थीटा माना, फिर ट्रायंगल बनाया, फिर वहां से टेन इनवर्स में चेंज कर दिया। अब ये देखो कि सेक इनवर्स ये जो हमारा लिखा है ना, अच्छा tan इनवर्स कैसा फंक्शन है, tan इनवर्स एक हमारा इंक्रीजिंग फंक्शन है, tan इनवर्स जो है हमारा इंक्रीजिंग फंक्शन है, तो इसका मतलब इंक्रीजिंग फंक्शन है, इसका मतलब कि अगर x y से ग्रेटर है तो tan इनवर्स x tan इनवर्स y से ग्रेटर होगा। इसका मतलब कि जैसे जैसे हम x की वैल्यू बढ़ाएँगे तो tan इनवर्स का वैल्यू बढ़ेगा, ठीक है। तो वन अपॉन टू पे tan इनवर्स का वैल्यू और फोर अपॉन थ्री पर tan इनवर्स का वैल्यू किस पे बड़ा होगा, ऑब्वियस सी बात है फोर अपॉन थ्री पे, बिकॉज फोर अपॉन थ्री क्या हमारा ग्रेटर है ना वन अपॉन टू से, ठीक है। तो इसका वैल्यू हो गया, इसमें तुम ऐसे देखो फोर को, इसमें tan इनवर्स का ग्राफ क्या होगा, देखो चलो ऐसे देखो tan इनवर्स फंक्शन का ग्राफ क्या होगा, ऐसे ही तो होगा, this is pi by two, यहाँ पे माइनस पाई बाई टू। तो इंक्रीजिंग फंक्शन है तो x का वैल्यू अगर ये अल्फा है ये बीटा है, अगर हमारे पास अल्फा लेस देन बीटा है तो हमारे पास क्या मतलब हुआ, tan inverse alpha less than tan inverse beta होगा, इसमें तो कोई प्रॉब्लम है नहीं। अब यहाँ पे तुम ऐसे देखो कि हमने वन अपॉन टू को मान लिया ग्रेटर है थ्री अपॉन फाइव से, तो इसको क्रॉस किया तो five is greater than six, तो ये तो रॉन्ग हो गया, ठीक है ना। इसका मतलब one upon two is less than क्या है, अगर one upon two three upon five से ग्रेटर होता तो ये तो पॉजिटिव नंबर है, क्रॉस कर सकते हैं, तो क्रॉस करेंगे तो फाइव क्या हो जाएगा ग्रेटर देन सिक्स, ये रॉन्ग हो गया। इसका मतलब one upon two three upon five से छोटा है, तो अब tan इनवर्स तो अप्लाई कर सकते हैं, इंक्रीजिंग फंक्शन है, इनइक्वलिटी चेंज नहीं होगा, लेस होगा tan इनवर्स थ्री अपॉन फाइव से। तो यहाँ से हमें क्या मिला, tan इनवर्स माइनस one upon two minus tan inverse three upon five क्या होगा, निगेटिव होगा, ठीक है। तो यही बोला जा रहा है यहाँ पे। अच्छा ये थ्री अपॉन फाइव नहीं है, फोर अपॉन फाइव है, sorry this is four upon five. तो five is less than eight यहाँ होगा ना, फोर अपॉन फाइव क्रॉस करेंगे तो क्या होगा, फाइव इज जैसे वन अपॉन टू, यहाँ क्या होगा, five is greater than eight, तो ये भी फॉल्स है, तो ये फोर अपॉन फाइव है, तो ये फोर अपॉन फाइव, तो ये चीज हमारे निगेटिव मिल गया, दिस इज फोर, तो ये निगेटिव मिल गया हमें, not four upon five, this is four upon three, क्या हो गया, tan inverse one upon two, four upon three, one upon two को मैंने ग्रेटर बोला, sorry this is four upon three. अगर मान लो मैंने ऐसा बोल दिया तो ये क्या हो जाएगा, three is greater than eight, ऐसे ही है ना, one upon two greater than four upon three. अब ये तो क्रॉस कर सकते हैं ना, तो थ्री ग्रेटर देन एट हो जाएगा, तो ये हमारा फॉल्स हो गया। इसका मतलब वन अपॉन टू क्या है, लेस है फोर अपॉन थ्री से। अब इस पे हमने टेन इनवर्स अप्लाई कर दिया, tan inverse one upon two is less than tan inverse four upon three, तो ये क्या हो जाएगा, tan inverse one upon two minus tan inverse four upon three is less than zero, ऐसा हो जाएगा ना, ठीक है। तो यही बोला जा रहा है। इसका मतलब कि लेफ्ट हैंड साइड में कैसा एंगल लिखा हुआ है, एक निगेटिव एंगल लिखा हुआ है। और सेक इनवर्स एक्स, चाहे एक्स पॉजिटिव हो चाहे एक्स निगेटिव हो, सेक इनवर्स एक्स जो होता है एक हमेशा पॉजिटिव एंगल होता है। सेक इनवर्स का जो रेंज होता है वो क्या होता है, जीरो से पाई होता है, तो जीरो से पाई के बीच में तो पॉजिटिव एंगल। सेक इनवर्स का रेंज क्या होता है, जीरो से pi minus pi by two. तो सेक इनवर्स क्या हमारा एक पॉजिटिव एंगल है और राइट हैंड साइड में लिखा है एक निगेटिव एंगल, सो इसका मतलब यहां से एक्स का हमें कोई सॉल्यूशन नहीं मिलेगा, ठीक है। यार ये मेरी बात समझ में। थर्ड पार्ट में क्या है कि थर्ड पार्ट में जैसे लिखा है ना, tan inverse two plus tan inverse three is equal to sine inverse x, तो यहाँ पे क्या है कि फॉर्मूला होता है ना, दो फॉर्मूला होता है ना प्लस में, टेन इनवर्स के प्लस में दो फॉर्मूला होता है। एक जब क्या होगा, x y less than one, तो सीधे फॉर्मूला क्या लग जाएगा, tan inverse x plus y upon one minus x y, और x y greater than one होगा तो कौन सा लगेगा, pi plus tan inverse x plus y upon one minus x y. तो यहाँ एक्स वाई क्या है, ग्रेटर देन वन, सिक्स है ना, ग्रेटर देन वन, तो लेफ्ट हैंड साइड क्या होगा, pi plus साइन इनवर्स जो एंगल जनरेट करेगा वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। तो ये देखो ये एक्स वाई ग्रेटर है, तो ये जो लेफ्ट हैंड साइड हमारा एंगल दे रखा है, ये हमारा एंगल क्या होगा, जैसे ये फॉर्मूला होता है ना पाई प्लस टेन इनवर्स, उसमें ये देखो, ये देखो एक्स वाई ग्रेटर में होता है ना पाई प्लस वाला, तो इसमें क्या है, एक्स पॉजिटिव है वाई पॉजिटिव है, और एक्स वाई अगर वन से बड़ा है तो यहाँ पे तुम ये देखो पाई प्लस दिस लिखा है ना, तब इसको देखते ये एंगल क्या है, पॉजिटिव है या निगेटिव है, इसको देखो, इसमें एक्स पॉजिटिव वाई पॉजिटिव तो दोनों का सम पॉजिटिव, और एक्स वाई क्या हमारा ग्रेटर देन वन है, तो डिनोमिनेटर क्या हो गया, डिनोमिनेटर निगेटिव हो गया, तो ऑन द होल ये क्या हो गया हमारा निगेटिव हो गया, ठीक है। तो ये निगेटिव हो गया तो टेन इनवर्स में ये माइनस कर दोगे तो ये अंदर फिर ये पॉजिटिव हो जाएगा, तो क्या होगा, ये पाई में से कुछ घटेगा, अगर एक्स वाई वन से बड़ा है तो ये निगेटिव है, तो पाई माइनस मतलब पाई से छोटा होगा, होगा ना ये, तो क्या होगा, जो हमारा लेफ्ट हैंड साइड है वो greater than pi by two होगा। क्यों होगा greater than pi by two? Pi में से तुम कोई भी पॉजिटिव एंगल, मतलब ऐसे हो जाएगा ना, ये देखो इसको तुम ऐसे देखो, ये टेन इनवर्स, ये जो हमारा एंगल होगा ये क्या होगा, ये जो एंगल दिख रहा है तुम्हें, ये, ये क्या होगा, अगर x y greater than one होगा तो ये निगेटिव होगा, इस माइनस इसका निगेटिव लेके हमने इधर भेज दिया, इसको मतलब हमने ऐसे चेंज कर दिया, एक्स वाई माइनस वन कर दिया, एक माइनस यहां लगा दिया, तब इसके अंदर तब तो ये पॉजिटिव हो गया, ठीक है ना। अब इसके अंदर पॉजिटिव हो गया तो टेन के अंदर अगर कोई पॉजिटिव नंबर लिखा है, मतलब टेन इनवर्स का आर्गुमेंट निगेटिव, ये पॉजिटिव है, तो टेन इनवर्स एंगल कहां से कहां जनरेट करेगा, जीरो से, जीरो से पाई बाई टू के बीच में। हमें पता है ना कि किसी भी इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का आर्गुमेंट अगर पॉजिटिव है तो वो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हमेशा एक्यूट एंगल जनरेट करता है। तो अगर मैंने एक्स वाई को माइनस वन करके इस माइनस को यहां कर दिया तो जो हमारे पास ये बचेगा ये एक एक्यूट एंगल होगा। पाई में से एक्यूट एंगल सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या होगा, ऑब्ट्यूज एंगल होगा। किसी भी और पाई में से एक्यूट एंगल सब्ट्रैक्ट कर लो, हमेशा ऑब्ट्यूज होगा। तो इसका मतलब क्या है कि ये जो लिखा हुआ है ना यहाँ पे, कहाँ गया, ये जो लिखा हुआ है ना, ये एक ऑब्ट्यूज एंगल लिखा हुआ है, और ये जो साइन एक्स है ना, ये हमारा क्या होता है, साइन एक्स का जो साइन इनवर्स एक्स का वैल्यू कभी पाई बाई टू से ग्रेटर हो ही नहीं सकता, बिकॉज साइन इनवर्स एक्स का रेंज क्या होता है, between minus pi by two to pi by two. तो इसका मतलब क्या है, यहाँ भी गड़बड़ है, यहाँ भी एक्स का कोई वैल्यू नहीं मिलेगा। साइन इनवर्स का रेंज क्या होता है, वो कभी पाई बाई टू से ग्रेटर एंगल जनरेट ही नहीं कर सकता है, और माइनस पाई बाई टू से स्मॉलर एंगल जनरेट नहीं कर सकता है। और ये हमारा मतलब लेफ्ट हैंड साइड में लिखा हुआ obtuse angle, right hand side में लिखा है acute angle, which is not possible, so no solution. ठीक है, अब आ रहे हैं कुछ प्रॉब्लम्स फॉर प्रैक्टिस, इसको देख लेते हैं। पहला प्रॉब्लम है prove that cot inverse nine plus cosec inverse root under forty one upon four is equals to pi by four, ये हमें प्रूव करना है। तो ठीक है, मैंने क्या बोला है, मैंने बोला कि कभी भी अगर कोशिश करो कि किस में कन्वर्ट कर लो, टैन इनवर्स में कन्वर्ट कर लो, ठीक है, वो ज़्यादा सही होता है। टैन इनवर्स में करने में साइन इनवर्स कॉस इनवर्स में करोगे ना तो स्क्वायर रूट वगैरह आ जाएगा। जैसे यहाँ पे कॉट इनवर्स दे रखा है तो इसको तो हम इजिली टैन इनवर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। Tan inverse one upon nine हो जाएगा बिकॉज नाइन पॉजिटिव है। इस कॉसेक इनवर्स को हमने टैन इनवर्स में कन्वर्ट कर लिया, कैसे, वही ट्रायंगल व्रायंगल बना के कर लिया। यहाँ पे हमने root under forty one upon four triangle बनाया, इसको, इसको पहले थीटा बोला, पूरे को थीटा बोला तो क्या हो जाएगा, कॉसेक क्या होता है हमारा, कॉसेक थीटा क्या होता है, हाइपोटेनुस अपॉन परपेंडिकुलर, तो ये हाइपोटेनुस हो गया root under forty one, perpendicular हो गया फोर, वहां से हमने बेस फाइव निकाल लिया, तो फिर यहाँ से टैन थीटा निकालेंगे तो फोर अपॉन फाइव, तो ये आ गया tan inverse four upon five. तो अब ये क्या हो गया, अब ये जो हमारा क्वेश्चन को हमने किस में कन्वर्ट कर लिया, पूरे को टैन में कन्वर्ट कर लिया, tan inverse one upon nine plus tan inverse four upon five. ठीक है, उसके बाद करते क्या है, टैन इनवर्स में हम क्या देखते हैं, x y less than one into और x y greater than one. अगर x y greater than one हुआ तब तो पाई प्लस टैन इनवर्स करके लिखते हैं, और x y less than one हुआ तो सीधे टैन इनवर्स करके लिखते हैं, और एक्स वाई वन के इक्वल हुआ तो सीधे पाई बाई टू फॉर्मूला हो जाएगा। एक्स का काम क्या कर रहा है वन अपॉन नाइन, वाई का काम क्या कर रहा है फोर अपॉन फाइव, मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या हो गया फोर अपॉन फोर्टी फाइव, जो कि वन से छोटा है, तो सीधे फॉर्मूला क्या लग जाएगा, tan inverse this x plus y upon one minus x y, formula लगा दिया हमने, तो क्या आ गया, इसको सब कैंसिल होकर टैन इनवर्स वन आ गया which is pi by four. ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन नंबर वन हो गया सॉल्व। क्वेश्चन नंबर टू में आ जाओ। क्वेश्चन नंबर टू में क्या बोल रहा है, cos inverse root under two by three plus cos inverse root under six plus one upon two root three. अब देखो इस टाइप का जब भी कैलकुलेशन होगा तो यहाँ पे करना क्या है कि हमारी कोशिश क्या होगी ये ऐसे स्क्वायर रूट में दे रखा है ना, तो ये तो बिल्कुल कॉमन सेंस बोल रहा है हमारा, क्या कि कोई ऐसा मतलब ऐसे एक्स पर कॉस इनवर्स एक्स एंगल तो खोज नहीं लेंगे हम, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा होगा कि ये जो कॉस इनवर्स है ना, ये जो फॉर्मूला लिखा है, ये कुछ something cos inverse A plus cos inverse B के फॉर्मेट में, मतलब ये क्या हो रहा होगा कि इसको जब तुम सॉल्व करोगे ना, अंदर इस ब्रैकेट के अंदर जो लिखा है इसको सॉल्व करोगे तो ये कॉस इनवर्स, ये पूरा cos inverse A plus cos inverse B या cos inverse A minus cos inverse B के फॉर्मेट का आ जाएगा। मतलब कि ये जो फॉर्मूले में, और उससे क्या होगा कि ये कैंसिल हो जाएगा, ऐसा कुछ हो रहा होगा। तो उसके लिए तुम जरा देखो ध्यान से, इस ब्रैकेट के अंदर जो लिखा है ना root six plus one upon two root three, इसको हमने क्या किया, अलग अलग कर लिया, root six upon two plus root three कर लिया। अब इसको कुछ नहीं कर रहे हैं, अब इसको सॉल्व कर रहे हैं। Root six upon two root three कर लिया plus one upon two root three कर लिया। अब इस रूट सिक्स को क्या लिख सकते हैं, इससे हमने ना जबरदस्ती root under two by three बाहर निकाला, इससे, इससे root under two by three को बाहर निकाला जबरदस्ती, मतलब फोर्सफुली निकाला। क्यों निकाला बता रहा हूं। तो इसको निकाला तो ये क्या हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू हो जाएगा into root three by two, ये रूट थ्री ये हो गया। देख लो ये रूट थ्री और ये रूट रूट सिक्स हो जाएगा और ये टू रूट थ्री हो जाएगा, ऐसे लिख लिया। अब क्या है कि ये x का काम कर रहा है, ये y का काम कर रहा है। फॉर्मूला क्या होता है हमारा, और ये क्या हो गया, इसको हमने क्या लिखा, one upon two into root three. अब देखो अगर ये x है ना, तो ये वाला चीज, ये जो चीज है three minus two one by root three, अगर इसको तुम x मानते हो तो फिर ये root under one minus x square है, और इसको तुम अगर y लेते हो तो ये root under one minus y square, देख लेना करके। इसका वैल्यू देखो क्या हो जाएगा, ये तो पहले हो जाएगा टू बाई थ्री, तो three minus two one by root three, तो आ गया वन बाई रूट थ्री। तो ये x है तो ये root under one minus x square है, ये y है तो ये root under one minus y square है। तो अब ये आ गया फॉर्मूले पे। अब देखो क्या है, उसके बाद भी हमें चेक करना होता है ना, उसके बाद भी हमें चेक करना होता है, कॉस इनवर्स का फॉर्मूला लगाते हैं, cos inverse x minus cos inverse y, तो cos inverse x minus cos inverse y, तो माइनस में क्या होता है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में होता है। तो फिर हमें चेक करना होगा ना कि एक्स वाई में से बड़ा कौन सा एंगल, उसी को देख के लगाना होगा। जैसे ये देख लो, ये जो फॉर्मूला हमने पढ़ा है, ये देखना होता है ना एक्स वाई में बड़ा कौन सा है। अगर एक्स लेस देन वाई होगा तो ये फॉर्मूला लगेगा, ग्रेटर देन वाई होगा तो ये फॉर्मूला लगेगा, और x is equals to y में ये लगा लो, ये लगा लो, दोनों में एक ही चीज़ है, एक ही रिजल्ट आएगा। तो हमें देखना होगा ना कि कौन सा ये फॉर्मूला लगेगा, ये फॉर्मूला लगेगा, कौन सा बड़ा है। तो उसके लिए हमने क्या किया, अभी तो हमने बस इसको कन्वर्ट कर दिया, इसको हमने इस फॉर्मेट में चेंज कर दिया। अब हमने मान लिया, अब इसको कैसे चेक करें। अब जैसे ये हमारा क्या हो गया, इसको हम लिख सकते हैं जैसे ये देखो कॉस इनवर्स क्या हो रहा है हमारे पास, root six plus one upon two root three. देखो क्या cos inverse root six plus one upon two root three, इसको हमने कैसे सॉल्व कर लिया, इसको हमने लिख दिया cos inverse two by three into root three by two plus one by root three into one by two, ऐसे लिखा। फिर इसको हमने बोल दिया कॉस इनवर्स, ये दिख रहा है, इसको हमने बोला root under two by three into root three by two plus इस वन अपॉन रूट थ्री को बोल दिया one minus root two by three का होल स्क्वायर रूट अंडर इस रूट थ्री बाई टू को बोला one minus one by two का होल स्क्वायर। तो ये देख के लग रहा है कि कौन सा फॉर्मूला है, cos inverse A minus cos inverse B. तो इसमें अब कौन सा फॉर्मूला लगेगा, हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है कॉस इनवर्स का, कॉस इनवर्स का ये फॉर्मूला होता है ना, cos inverse x minus cos inverse y. एक तो फॉर्मूला होता है cos inverse x y, sorry x y plus root under one minus x one minus y square, कब, when x y is less than equals to one. और ये क्या होता है, minus cos inverse x root x y plus root under one minus x square one minus y square when x y is greater than equals to one, ये होता है। तो अब इसमें एक्स का ये काम कर रहा है, वाई का ये काम करना है, देखना होगा ना कि कौन सा फॉर्मूला लगेगा, ये लगेगा, ये लगेगा, कौन सा लगेगा। तो अब हम चेक कैसे करें कि ये बड़ा है या ये बड़ा है, तो कोई बात नहीं, किसी एक को बड़ा मान लो। मान लिया इसको हमने कि two by root three, root under two by three बड़ा रूट थ्री बाई टू से, तो ये क्या लिखा है, root two upon root three greater है रूट थ्री अपॉन टू से। अब क्रॉस किया तो क्रॉस किया तो two root two is greater than three, ये क्या हो जाएगा, रूट टू क्या हो जाएगा, root two is one point four, तो वन पॉइंट फोर को अगर तुम टू से मल्टीप्लाई करोगे टू पॉइंट समथिंग, तो ये तो गलत लिखा है, इसका मतलब ये गलत है। इसका मतलब क्या होगा, टू बाई थ्री क्या होगा, लेस होगा रूट थ्री बाई टू से, ये होगा ना। इसका मतलब कौन सा फॉर्मूला लगेगा, इसका मतलब ये फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। और एक्स वाई क्या है, जो हम ये फॉर्मूले में एक्स वाई बोल रहे हैं यहाँ पे, इसमें हम <coughs> जैसे हम क्या कर रहे हैं, राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड पे जा रहे हैं, तो एक्स इंटू वाई, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा कि जो छोटा होगा ना एक्स वो पहले आएगा, और जो बड़ा होगा वाई, पहले तो एक्स, एक्स अगर वाई से छोटा होगा तो ये फॉर्मूला लगेगा, एक्स वाई से बड़ा होगा तो ये फॉर्मूला लगेगा, और एक्स में जो छोटा होगा वो यहाँ पहले आएगा, वाई में जो बड़ा होगा वो बाद में आएगा। तो हमने क्या देखा, हमने देखा कि जो कौन सा है टू बाई रूट थ्री जो है ना इससे छोटा है। सबसे पहले एक्स इंटू वाई क्या है, एक्स इंटू वाई देख लो तुम, एक्स का काम कर रहा है two by three into Y क्या है रूट थ्री बाई टू, तो root three root three cancel क्या हो जाएगा रूट टू बाई टू, तो क्या होगा ये ग्रेटर देन न्यूमरेटर पर है ना, सॉरी लेस देन वन, छोटा है तो लेस देन वन है, तो ये फॉर्मूला लगा। क्या मैं बोल रहा हूं यार, नहीं ये फॉर्मूला लगेगा x is less than equals to y, less than one नहीं आ रहा यार, इसमें एक्स वाई जो आ रहा है x is greater than equals to y, x is x is less than equals to y. एक मिनट देखो क्वेश्चन क्या था, एक मिनट के लिए, cos inverse root two by three minus cos inverse क्या है root six plus one upon two root three, ऐसा दे रखा है, ठीक है। यहाँ पे इसको हमने क्या लिख लिया, कॉस इनवर्स ऐसे लिख लिया ना, two by three into root three by two plus root under one minus root two by three whole square root under one minus ये x का काम कर रहा है, ये y का काम कर रहा है, ये हमारा root under one minus x square. तो इसमें हमने देखा कि x बड़ा है y बड़ा है, कौन सा बड़ा है। तो मान लिया हमने कि टू बाई थ्री छोटा है रूट थ्री बाई टू से, तो इसको क्रॉस किया तो टू रूट टू क्या हो जाएगा, पॉजिटिव है तो क्रॉस हो जाएगा थ्री रूट थ्री से। तो ये ऑब्वियस सी बात है, ये छोटा है, थ्री रूट थ्री ग्रेटर है, तो ये छोटा है, इसका मतलब ये ट्रू है। तो इसका मतलब x is less than y है, तो ये क्या हो जाएगा, ये कॉस इनवर्स हो जाएगा, ये हो जाएगा टू बाई थ्री माइनस, ये फॉर्मूले पे आ जाएगा ना, cos inverse two by three minus cos inverse x, पहले जो छोटे वाले को रखेंगे उसके बाद कॉस इनवर्स बड़े वाले को रखेंगे, रूट थ्री बाई टू ऐसे रखेंगे ना, because जो फॉर्मूला हम लिखते थे cos inverse x minus cos inverse y, इसको जो हम फॉर्मूला में लिखते थे ना cos inverse x y plus root under one minus x square root under one minus y square, इसमें क्या होता था x is less than equals to y, तो पहले छोटे वाले को रखते थे, तो यहाँ छोटे वाले को रखा, तो ये माइनस ये और ये कैंसिल हो गया, तो हमें क्या मिल गया cos inverse root three by two. तो कॉस इनवर्स क्या हो गया, रूट थ्री बाई टू होगा thirty degree, that is pi by six, ये आंसर हो गया। ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन हो गया हमारा सॉल्व। अब क्वेश्चन नंबर थ्री में आ जाओ। इसमें क्या बोल रहा है, इसमें बोल रहा है कि प्रूफ that, सॉरी, इसमें बोल रहा है कि proof that cos inverse root under one upon three minus cos inverse root under one upon six plus cos inverse root under ten minus one upon three root two को इसके इक्वल प्रूफ करो। ठीक है, तो इसको अभी छोड़ दिया हमने, एज इट इज रहने दिया। फिर मैं क्या एक्सपेक्ट करूंगा कि ये जो कॉस इनवर्स वाला है ना, फिर कुछ ऐसे cos inverse x minus cos inverse y के फॉर्म का हो जाए, ये कुछ कैंसिल वैंसिल हो जाए, यही उम्मीद करूंगा। तो फिर मैंने क्या किया, root ten minus one upon, इसको पहले बाहर निकाला, बाहर निकाला तो इसको पहले तो अलग अलग किया। उसके बाद इसमें मैंने क्या किया कि रूट टेन को क्या लिखा, root two into root five, तो ये root under two by three को एक साथ रख कर लिया और root under five by six को एक साथ कर लिया। समझ रहे हो ना इसमें क्या बोल रहा हूं, जैसे Root under two into root under five root ten हो गया। और सिक्स को क्या लिख सकते हो, root three into root two, root three into root three मिलके थ्री रूट टू हो गया। तो इसको हमने ऐसे फॉर्म में लिख लिया। और ये क्या है, one upon three into one upon root two. तो ये एक्स है तो ये root under one minus x square है, और ये वाई है तो ये root under one minus y square है, ठीक है। अब क्या है कि यहाँ पे ये ऐसे मिल गया हमें, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्या है कि इसमें ना एक तो हम इसको x मानते हैं, एक मिनट चेक कर लो इसको, जैसे इसको तुम ना एक बार ऐसे चेक कर लो, क्या दे रखा है यहाँ पे, cos inverse root two by three into five by six minus one by root three into one by root six, ऐसे दे रखा है, ठीक है। तो इसमें क्या दे रखा है कि जैसे इसको मैंने x बोला, इसको y बोला, ठीक है। तो root under one minus x square देखो क्या आ रहा है, ये आ रहा है root under one minus two by three का स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा, root under one minus two by three, तो three minus one by, three minus two one by three, तो वन बाई रूट थ्री, ठीक है, ये आ गया। अब इसको y बोला तो root under one minus y square check करो, तो root under one minus y क्या है, फाइव बाई सिक्स का whole square, one minus five by six, six minus five one by root six, ये हमारा क्या हो गया, root under one minus x square हो गया। ये हमारा क्या हो गया, root under one minus y square हो गया, ठीक है। अब कोई दिक्कत नहीं है। बट फिर क्या है यहाँ पे, इसमें ये हमारा x है और ये सॉरी ये x है। इसमें क्या होता है फॉर्मूले में, या फिर तुम एक काम करो ऐसे ही फॉर्मूला लगा दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट हमें क्या देखना होगा कि x और y में कौन सा बड़ा कौन सा छोटा। तो हमने मान लिया टू बाई थ्री जो है ये लेस है root under five by six से, स्क्वायरिंग कर दिया, पॉजिटिव है तो स्क्वायर कर देंगे तो टू बाई थ्री लेस है फाइव बाई सिक्स से, तो क्या हो जाएगा ट्वेल्व लेस है फिफ्टीन से, तो बिल्कुल करेक्ट है। इसका मतलब क्या है कि दिस इज ट्रू। तो इसको हम क्या लिखेंगे, इसको जब हम फॉर्मूले पे लिखेंगे तो फॉर्मूले में क्या लिखेंगे, सॉरी यहाँ पे x जो है y से छोटा है तो इसको हम अब फाइनल कर लेते हैं। ये मैंने ना यहाँ पे माइनस कर दिया बट इसकी ऐसा जरूरत थी नहीं, हम डायरेक्ट इसको सॉल्व कर लेते। जैसे देखो यहाँ पे क्या आ रहा है, ये क्या लिखा है कॉस इनवर्स, ये क्या लिखा है cos inverse one by root three minus cos inverse one by root six, ठीक है, plus cos inverse root two by three into root five by six minus one by root three into one by root six. ये x है, ये y है, और यहाँ पे x y से छोटा भी है, x is less than y, तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा, पहला वाला फॉर्मूला। सीधे क्या हो जाएगा cos inverse x minus cos inverse y, तो ये क्या हो जाएगा cos inverse one upon root three minus cos inverse one upon root six. Cos inverse x क्या होगा, cos inverse root two by three minus, अच्छा माइनस कॉस इनवर्स वाई, तो ये फॉर्मूला ऐसे लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। बट यहाँ पे एक चीज सही है, तुम करो क्या कि माइनस कॉमन ले लो, उससे बेनिफिट क्या हो रहा है वो बता रहा हूँ। ऐसे भी कोई दिक्कत नहीं है ये करने में, बट अगर तुमने माइनस कॉमन लिया ना तो ये कैंसिल होने का चांस है, क्या हो ही जाएगा कैंसिल, तभी मैंने वहां भी माइनस लिया है। देखो क्या हो रहा है, माइनस इसमें मैंने क्या किया, one upon root six plus सही मैंने किया, उसमें एक माइनस कॉमन ले लिया, तो ये हो गया one upon root three into one upon root six minus two by three into root five by six, ऐसे हो गया। जरा ध्यान से देखो चीजों को। अगर मैं इसको एक्स अब बोलता हूं, इसको मैं वाई बोलता हूं, उससे भी पहले ये कॉस इनवर्स माइनस थीटा, तो पाई माइनस होता है, तो उसको लिख दिया cos inverse one upon root three minus cos inverse, दिख रहा है ना, cos inverse one upon root six plus pi minus, ये क्या हो गया कॉस इनवर्स, अभी हो गया one by root three into one by root six minus root two by three into root five by six, ऐसे हो गया। पाई को तो एकदम यहां पे ले गए, प्लस ये हो गया cos inverse one by root three minus cos inverse one by root six minus. अब देखो अगर मैंने इसको एक्स बोला, किसको एक्स बोला, वन बाई रूट थ्री को एक्स बोला, तो जरा देखो ध्यान से, देखो ध्यान से, इसको एक्स बोला तो root under one minus x square क्या होगा, root under one minus x square क्या होगा, ये root under one minus one by root three का स्क्वायर, तो क्या होगा root under one minus one by three, क्या होगा three minus root two by three. तो ये क्या हो गया हमारा, ये root under one minus x square हो गया। सेम लाइन पे अगर इसको वाई बोलेंगे तो ये क्या हो जाएगा हमारा, root under one minus y square. ठीक है, अब हमें देखना है कि इसमें बड़ा कौन है, cos inverse x minus cos inverse y में फॉर्मूला में देखना होगा ना कि कौन सा बड़ा है। तो हमने मान लिया कौन सा बड़ा कौन सा छोटा है, तो हमने मान लिया वन अपॉन रूट थ्री छोटा है वन अपॉन रूट सिक्स से, स्क्वायरिंग कर लिया तो क्या हो जाएगा, रूट सिक्स क्या है, लेस है किससे, <clears throat> रूट थ्री से, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, स्क्वायरिंग कर दिया, पॉजिटिव है तो कर सकते हैं, सिक्स लेस देन थ्री है तो ये गलत है, इसका मतलब वन अपॉन रूट थ्री जो है वो क्या है, ग्रेटर है वन अपॉन रूट सिक्स से। तो पहले कौन सा रखते हैं, जब ये फॉर्मूला को रिवर्ट करेंगे, मतलब cos inverse x minus cos inverse y में करेंगे, तो पहले कौन सा रखेंगे, पहले रखेंगे छोटा फिर बड़ा। तो इसको क्या होगा, ये ये किसके इक्वल हो जाएगा यहाँ पे, पहले छोटा, तो छोटा में क्या वन बाई रूट सिक्स, फिर बड़ा, तो cos inverse one by root three. अब क्या होगा कि ये माइनस और ये माइनस मिलके ये तो प्लस हो जाएगा, बट ये माइनस माइनस मिलके क्या हो जाएगा, यहाँ माइनस हो गया, कॉस इनवर्स ठीक है, यहाँ पे यहाँ माइनस है तो ये ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये इसका वैल्यू मिलेगा हमें, आई होप यहाँ पे कुछ गड़बड़ ना हो। वन बाई रूट सिक्स जो है इसमें मैंने क्या बोला, one upon root three less than one upon root six, तो root six less than root three जो कि फॉल्स है। तो वन अपॉन रूट थ्री जो है क्या है, ग्रेटर है ना। और कॉस इनवर्स में हम क्या करेंगे, पहले स्मॉलर को रखेंगे फिर लार्जर को रखेंगे। यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो रहा है, यहाँ पे वन बाई रूट थ्री आएगा और यहाँ पे वन बाई रूट सिक्स आएगा, तभी ये वन बाई रूट थ्री और इसके साथ कैंसिल होगा, ये माइनस माइनस प्लस इसके साथ कैंसिल होगा। तो इसके लिए कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रहा है यहाँ पे, कैलकुलेशन सही है ना, हम जो फॉर्मूले में ले रहे हैं उसके लिए हमने पहले रखते हैं स्मॉलर को फिर रखते हैं लार्जर को। यहाँ माइनस आ रहा है क्या, कुछ गड़बड़ तो नहीं कर रहे हैं। यहाँ आ रहा है माइनस, तो यहाँ भी ठीक है। अच्छा वही तो गड़बड़ कर रहे हैं यार, ये माइनस आ रहा है ना, तो माइनस आ रहा है तब तो एक ही प्लस वाला फॉर्मूला होगा ना, यहाँ बीच में माइनस है ना, तो माइनस है तो प्लस वाला फॉर्मूला होगा, तो ये तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ये प्लस वाला फॉर्मूला होगा, किसी को भी रखो इधर कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्या हो जाएगा, ये और ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो फिर हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा पाई प्लस, फिर हमें क्या मिलेगा pi plus two cos inverse one by root three. इसमें हमारा इसको हमने जो लिया है माइनस में आ रहा है ना, तो इसमें एक्चुअल में यहाँ है माइनस में, तो ये आएगा प्लस में, तो प्लस में आएगा तो अच्छा ये कुछ गड़बड़ हो रहा है मुझसे यार, ये प्लस और माइनस माइनस ये कैंसिल होगा, सॉरी ये कैंसिल होगा ना, ये कैंसिल होगा, ये देखो प्लस माइनस माइनस होगा ना तो इसके साथ कैंसिल होगा ना माइनस, और ये माइनस माइनस तो ऐड हो जाएगा ना, तो पाई माइनस टू आएगा ना। छोटी छोटी मिस्टेक हो रही है। पाई माइनस क्या आएगा यहाँ हमारे पास, pi minus two cos inverse one by root six, ये हमारे पास आ जाएगा, ठीक है, यही आंसर हो गया, pi minus two cos inverse one by root six. अब cos inverse one by pi minus two cos inverse one by root six, तो अब चाहो तो तुम टू कॉमन ले सकते हो, तो अगर इससे तुम टू कॉमन ले लोगे तो क्या हो जाएगा, pi by two minus cos inverse one by root six. और हमें पता है ना sine inverse x plus cos inverse x क्या होता है, पाई बाई टू होता है, तो pi by two minus cos inverse x क्या होगा, साइन इनवर्स एक्स, तो इसको तुम क्या लिख सकते हो, two sine inverse one upon root x, तो ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। और two sine inverse one upon root x, और फिर अगर तुमने sine inverse one upon root x को अगर तुमने थीटा माना तो ये किस फॉर्म का हो जाएगा, टू थीटा। और थीटा क्या हमारे पास, अगर तुम इसको sine inverse one upon root x को, जैसे देखो क्या आ रहा है हमारे पास, pi minus two cos inverse one upon root x, इससे हमने टू कॉमन ले लिया तो ये क्या हो गया, pi by two minus cos inverse one upon root six, तो क्या हो गया two pi by two minus cos inverse x क्या हो जाएगा, sine inverse one upon root six. फिर अगर तुमने इसको थीटा माना, यहाँ पे ट्रायंगल बनाया, इसको थीटा माना, तो ये क्या हो जाएगा, sine theta one by root six, तो ये वन है, ये रूट सिक्स है, तो क्या होगा six minus one root five. अब चाहो तो तुम इसको कॉस में भी चेंज कर सकते हो, कॉस इनवर्स के कॉस थीटा क्या हो जाएगा, root five by root six थीटा क्या हो जाएगा, cos inverse root five upon root six. तो इसको तुम लिख सकते हो two cos inverse root five by root six, ऐसे भी लिख सकते हो। ठीक है, ये तो फॉर्म चेंज करने का है। और वन बाई रूट सिक्स, तो ये हो गया, ये रूट फाइव आएगा ही। ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हो कॉस इनवर्स, या फिर तुम इसमें ना टू थीटा, टू थीटा में तुम क्या करो, इसको हमने क्या मान लिया?